27 अप्रैल गुरुवार को हुए nagpur में कैंसर अस्पताल उद्घाटन के उपलक्ष्य पर 40 वर्षीय नायक पुलिस कांस्टेबल हेमंत गोतमारे ने कहा कि मेरे डॉक्टर सहित सभी ने सोचा कि मैं मर जाऊंगा, लेकिन मैं हार नहीं मानना चाहता था। वाड़ी पुलिस थाने में तैनात गोतमारे ने कहा, अगर आप बीमारी को सिर से निकाल लेते हैं तो आप बच सकते हैं, नहीं तो यह आपको खा जाएगी।
सिपाही गोतमारे ने अपने करियर और निजी जीवन में कई उतार चढ़ाव देखे हैं। पुलिस विभाग में 2003 में शामिल हुए गोतमारे 2007 में सुर्खियों में आए थे, जब उन्होंने एक डूबती महिला को बचाने के लिए अंबाझरी झील में छलांग लगा दी थी। मैंने उस आदमी से शादी करने में भी उस महिला की मदद की थी। उसने जीवन समाप्त करने की कोशिश की थी। मैंने कहा तुम्हें जीना होगा, जिसने हुड़केश्वर पुलिस स्टेशन में तैनात रहते हुए खूंखार गुंडे अफजल खान को भी पकड़ा था। गोतमारे ने कहा कि पप्पू उर्फ अखिलेश मिश्रा पर 2008 में 20 से 22 अपराध दर्ज थी। गोतमारे मिश्रा को गिरफ्तार करने गए थे तो वॉकी टॉकी पर सीधा एनकाउंटर करने की परमिशन मांगी थी, लेकिन एडिशनल सीपी भूषण कुमार उपाध्याय ने अखिलेश मिश्रा के ऊपर 5000 का इनाम तय किया था। गोतमारे के इस निर्णय से वॉकी टॉकी डिपार्टमेंट कुछ समय के लिए शांत हो चुका था। उनकी लड़ाई तब शुरू हुई जब 2015 में किसी ने उनकी सर्विस रिवॉल्वर चुरा ली और खुद को गोली मार ली। उसके खिलाफ एक अपराध दर्ज होने के साथ वह नशे की लत से उभरने के लिए संघर्ष कर रहा था, लेकिन वापसी की आदत बढ़ गई। उसे इस हद तक मानसिक विक्षिप्तता में डाल दिया कि वह हिंसक हो गया। उनके दो करीबी दोस्त दोनों कांस्टेबल स्वास्थ्य संबंधी बीमारी के कारण मर गए थे। गोतमारे ने सोचा कि वह अगला शिकार होगा। 2020 में सबसे बड़ा झटका तब लगा जब खर्रा की आदि गोतमारे के भी मुंह में जलन होने लगी। उन्हें ग्रेड ओरल कैंसर का पता चला था और उनका ऑपरेशन किया जाना था। यह डॉक्टर सुचित्रा मेहता ऑन्कोसाइकोलॉजिस्ट से परामर्श के कारण था। मैंने मानसिक रूप से भी कैंसर से लड़ना शुरू किया और पोषण और स्वस्थ खाने की आदतों पर ध्यान केंद्रित किया। पुलिस गोतमारे ने कहा, मैं अपने जुड़वा बच्चों रिद्ध और बेटी राशि को बड़े होते नहीं देख पाऊंगा। सौभाग्य से अब भी देर नहीं हुई है। गोतमारे ने महामारी के दौरान ड्यूटी ज्वाइन की थी जब वह अभी भी कैंसर से उभर रहे थे। मैं क्वारंटाइन क्षेत्र में काम करते हुए कोविड से अनुबंधित हुआ। उन्होंने कहा कि उनके पीने की आदतों के कारण उनका जिगर क्षतिग्रस्त हो गया था। गोतमारे ने कहा, जीएमसीएच में कोविड से उबरने से पहले ही मुझे पीलिया हो गया और मुझे सुपर स्पेशल अस्पताल में भर्ती कराया गया। मैं खून की उल्टी कर रहा था। मेरा हीमोग्लोबिन गिनती घातक रूप से कम हो गई थी और मुझे दुर्लभ ओ नेगेटिव समूह के रक्त आधान की आवश्यकता थी। मेरी पत्नी ने रक्त की व्यवस्था की और भगवान से प्रार्थना करने और डॉक्टरों से विनती करने के लिए मेरे पास रही। गोतमारे जब देखभाल यूनिट में अन्य गंभीर रोगियों को देखने के बाद गोतमारे ने कहा, उन्होंने खुद से वादा किया कि वह शराब को हाथ नहीं लगाएंगे और अन्य बुरी आदतों में शामिल नहीं होंगे। कैंसर से ठीक होने की अपनी यात्रा पर गोतमारे ने पौष्टिक और संतुलित आहार लेने पर जोर दिया। उन्होंने कहा, कैंसर से लड़ने के लिए बहुत सारे फलों के रस और स्वस्थ भोजन का सेवन आवश्यक है। एक मजबूत दिमाग जीने का उत्साह और व्यायाम के साथ प्रतिरक्षा का निर्माण भी जरूरी है। गोतमारे रिकवरी की दौर में है। मैं पूरी ताकत हासिल करने तक सामान्य कर्तव्य को बेहतर तरीके से प्रतिबंधित कर सकता हूँ। उन्होंने बीमार पुलिसकर्मियों के लिए सीपी अमितेश कुमार और उनकी कल्याणकारी नीति के प्रति आभार व्यक्त करते हुए कहा। गोतमारे ने कहा, मैं डिपार्टमेंट और परिवार के कारण जीवित हूँ। वाड़ी पुलिस ने मुझे हमेशा समझा और सपोर्ट किया, इसलिए मैं पीआई प्रदीप रानीवार के साथ सभी पुलिसकर्मी मित्रों का आभार मानता हूँ। मैं अब मौत के जबड़े से बाहर आ रहा हूँ। 2015 में खुद को गोली मारने के लिए किसी ने उसकी सर्विस रिवॉल्वर चुरा ली थी, जिसके बाद उसे निलंबित कर दिया गया था। निलंबन के दौरान वह शराब का आदी हो गया था। 2020 में उन्हें मुंह के कैंसर का पता चला और उनका ऑपरेशन करना पड़ा। महामारी के दौरान उन्हें कोविड और बाद में पीलिया हो गया। उन्होंने शराब को कभी हाथ न लगाने और किसी भी लत में लिप्त होने की कसम खाई। वह संतुलित आहार और जीवन शैली में संशोधन के साथ ठीक होने की राह पर है। नाइक पुलिस कांस्टेबल हेमंत गोतमारे कहते हैं, अगर आप बीमारी को बिना लापरवाही के साथ मानसिक रूप से ठीक रहते हैं और भरपूर एक्सरसाइज करते हैं तो आप बच सकते हैं। वाड़ी से INBCN news के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।